उनको ED के दफ्तर ले जाया जाना है और वहाँ पर अर्विन केजरिवाल के घर के बाहर आम आदनी पार्टी के कारेकरता धरने पर बैड़ गया है और कारेकरता भी वहाँ पर पहुंच रहे हैं पुलिस ने धारा 144 लगा दी है पुलिस ड्रोन से निगरानी कर रही है पुलिस उनको वहाँ से खदेडने की कोशिश कर रही है पीछे के दर्वाजे से काफी लोगों को पीछे धकेल भी दिया गया है लेकिन आगे की तरफ लोग सड़क पर बैढ़ गए हैं सड़क जैम कर द रहे हैं यानि अगर आम अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी पर सुनवाई होती भी है तो वो भी कल ही होगी अर्विन केजरिवाल को प्रिवेंशन आफ मनी लॉंडरिंग आक्ट में के तहद गिरफतार किया गया है अर्विन केजरिवाल को शराब गोटा लेके आरोप में गिरफतार किया गया है ये कानून सक्त है याद कीजिए याद कीजिए बरश्टा चार के खिलाफ आंदोलन हुआ था तब एक उस आंदोलन से पार्टी बनी थी उस पार्टी ने चुनाव लड़ा था उस पार्टी के चुनाव लड़ने के बाद उस पार्टी के मुख्या मु के मंतری अरविन केजरीवाल बरश्टा चार के ही आरोप में गिरफतार कर लिए गए हैं और ये गानून सख्त है इस गानून को लेकर भी बहुत बात हुई थी लेकिन जब अंदोलन चल रहा था तब यही कहा जाता था कि बरश्टा चार के खिलाब जो गानून है वो इतने ल की मांग की थी और ऐसी सकती की मांग की थी कि नेता अगर कुछ करे तो आरोप लगने पर भी वो छूट न पाए वो जिन लोगों ने मांग की थी वो लोग अब खुद गिरफतार हो रहे हैं उन कानूनों में ये आंदोलन ब्रच्चाचार के खिलाब जिस पार्टी ने लढ़ा था जिस ग्रूप ने लढ़ा था जिस सँगठन ने लढ़ा था उस सँगठन से बनी पार्टी ही फिर सरकार में जब आई तो उसी के मुख्या को गिरफतार कर लिया गया है अरुन चिंग के बाच चलते हैं अरूण देखे रास्ता इसको साफ कराया जा रहा है किशोर यह देखिए पुलिस कर्मी पीछे की तरफ जा रहा है वहाँ पर कुछ लोगों के धरने पर बैटने की खबर मिली है और जैसे ही खबर मिलती है कि कुछ लोग धरने पर बैटने की खबर मिली है स्मूध हो सके तो क्या यह तैयारी बार-बार में पूछ रहा हूं और देखें दूसरी तरब यह पुलिस कर्मी यहां से जा रहे हैं काफी संख्या में हैं मुव्मेंट उनकी लगातार हो रहे हैं और दूसरी तरब भी पीसी आर दिल्ली पुलिस की खड़ी हो गई है इस पांड़े खड़े उससे साब सुतरा है और कम ट्रैफिक है इस पर इसलिए ऐसा लग रहा है क्योंकि पुलिस कर्मी जिस तरह से यहां पर तैयारी करें और दूसरी बार एक सेफ पैसे हमेशा तैयार रखती है तो सामने के गेट से अगर पुलिस कर्मी नहीं ले जा पाएं यह मुझे राकी बिर्लान लग रही है अब आप देख सकते हैं मैं अकेली यहां खड़ी हूँ देख रहे हैं ताना चाही घुर्डा कर दी किस पर कार से तिशोर यह राकी बिर्लान है काफी मुखर रही है विधायक और उनको डिटेन करके यहां पर ले जाया जा रहा है को आता है इस बस में भी जादा लोगों को नहीं रहने दिया जा रहे हैं कि राकी बिर्लान यहां पर है कुछ कह रही है मैं सुनाने के कोशिश कर रहा हूं आपको अर्वित के जिवाल जी चुकेंगे नहीं डरेंगे नहीं जेल से सरकार चलाएंगे जो एक इंद्री सरकार चाहती है दिल्ली वालों की योजनाओं को रोगना हम दिल्ली की सरकार के माध्यम से किसी भी योजना को रुकने नहीं देंगे मानुनी मुख्यमंत्री जी जेल से स़रकार चलाएंगे। यहीं तो शर्यंत्र है कि दिल्ली के लोगों को जो तो गोटाले की आरोप है यंजांः ने चैयें उन्दीन सवाविट कि के थे опять ऑपीन हैक सुनल और गोटाले की आरोप हैं अब इतना बड़ा अज़ात भारत का सबसे बड़ा गोटाला इलेक्टरोल बोर्ड का सामने आया है आपने उनसे सवाल पूछा उनसे सवाल पूछे नरेंद्र मोधी अपनी ताना शाही को कब खतम करेगा कब इस प्रकार से मुझे बलपूर्वक पैर मुड़ गया मेरा किस प्रकार से यहां पर खीच के लेकर आये दिल्ली की बेटियों क अगर यह माहल परिवर्थन करें तो यह पुलिस उसके लिए नाकी इस प्रकार से चुने यह प्रतिनी वीडियों का बलपूर्वक आरस्ट करें आपनों को क्या सूचना आरस्ट कर लिये गए हैं जब जब मोदी डरता है फुलिस को आगे करता है और मोदी इस वकत अगर किसी से डरा हुआ है तो वो है अर्विंद के इजगी बारूप है यह राखिल बिढनान है और कह रहे ही है जो जब बात हो रही है विरोध की बात हो रही है लेकिन उसका जवाब नहीं आ रहा है कि जो जवाब थे वो इवेजिव थे अर्विन केजरिवाल के इसलिए उनको गिरफतार किया गया यही बात अंदर से निकल के सामने आ रही है अब उधर जावेद वहाँ पर मौझूद है सामने की तरफ जहाँ पर जादा धरना प्रपरशन हो रहा है जावेद कि शोर जो दूसरी लेंटी सिविल लाइन की अब वो भी आमानी पार्टी के कारे करता हूं ने जाम कर दिये मैं आपको तस्वीर दिखाना चाहता हूं किस तरह से जो कारे करता है वो सड़क पर धरना कर रहा है अब यह सिविल लाइन की जो फूरी मेल रोड हम कह सकते हैं कि अब जाम हो गई है यह जो जाम है डियू की तरफ से आने वाला इस सड़क पर कितना जादा जाम लग चुका है यह तस्वीर देखिया मैं आपको दूसरी तरफ की तस्वीर दिखाता हूं क्या किस तरीके से आमानी पार्टी के जो कारे करता है उनकी तरफ से बड़ा दर्शन है वो चल रहा है अब एड़ी की टीम अंदर ऐसे में चुनौती यह होगी कि अगर इस रास्ते से एड़ी की टीम को निकाल ला होगा अरविद के जिरिवाल को तो यहां पहले एक्शन होगा कारे करता हो जावे जावेद आमीद पांडे मैं आमेद क्या हो रहा है आपके पास देखें यहां पर यह जो में इंटरेंस है स्पेशल सीपी दिल्ली पुलिस रविंदर यादो यहां पर पहुंचे है और वो शायद पूरा जो अरेंगमेंट है उसका मुएना कर रहे है बहुत बड़ी कबर है गिरफतारी की कबर के बाद दिली पुलिस के यह वरिश्यतम अधिकारियों में से एक है यहां पर पहुंचे है और किस तरीके से जो डिप्लाइमेंट डीटेल है अपने अधिकारियों को यह निर्देश दे रहे हैं इससे पहले रैपेट अक्शन फोर्स को निर्देश मिल चुका है दिल्ली पुलिस द्वारा और उससे प अब दिल्ली पुलिस के वरिश्यतम अधिकारियों में से एक है रविंदर यांदर इसपेशल सीपिया और इनके जिम्में जो है महतपून जिम्मेगारी है अब कानून व्यवस्तार इस तरफ तो इस तरफ तो देखिए आमेद पांडे जिस तरफ कड़े हैं वहां पर यह वरिश अधिकारी पहुंच चुके हैं जावेज जहां पर है वहां पर पूरी सड़क जाम हो चुकी है पीछे की तरफ का रास्ता है जो क्लियर करा रही है दिल्ली पुलिस वहां पर अरुन मौझूद है अरुन आधिएंग गितिए इस बस में वह खड़ी थी अृष को उसको और पीछे कर दिया गया और यहां पर शुल बैरिकेडिंग थी उससे ुसुले हुए भीवार्प झाल झाल